Everyone, it's me Isha और आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 7 की साइंस का chapter number 16 which is water a precious resource. तो चैप्टर का नाम है Water a precious resource. यहाँ पे आप देख सकते हो वाटर को थोड़ा हाईलाइट किया गया। तो वाटर को यहाँ पे क्या बोला गया, एक प्रेशियस रिसोर्स, ठीक है। तो वो हमारे लिए क्या है, एक नेचुरल रिसोर्सेज है, ठीक है। नेचुरल रिसोर्सेज मतलब सबको पता है। नेचुरल रिसोर्सेज मतलब हम लोग एग्जांपल ले सकते हैं अबाउट फ्रूट्स, ठीक है। फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ये सब हम लोग लेकर नहीं आए थे ना अपने साथ। जब कोई बच्चा बॉर्न होता था अपने साथ मतलब जितने भी फ्रूट्स वेजिटेबल लेकर थोड़ा ना आता है, वो तो हमें नेचर प्रोवाइड करता है ना। सो वो क्या बन जाता है, एक नेचुरल रिसोर्सेज बन जाता है, ठीक है। वो ह्यूमन मेड नहीं है, जैसे हम man made and god made बोलते हैं ना, तो वही वाला यहाँ पे बात है कि नेचुरल रिसोर्स मतलब जो हमने नहीं बनाया है, ठीक है, हम नहीं बना भी नहीं सकते हैं उसे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, वाटर एक हमारे लिए रिसोर्स है और बहुत ही ज़्यादा क्या है, प्रेशियस रिसोर्स है, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अब क्यों इम्पॉर्टेंट है? क्योंकि अपने अपने टेक्स्ट बुक में एक बहुत ही सबसे अच्छा एक पिक्चर आपने टेक्स्ट बुक में देखा होगा, जिसमें क्या एक गिवन है, जिसमें गिवन है, मान लो आपके पास क्या है घर में, आप क्या करो एक्सपेरिमेंट खुद से करके देखो तो आपको बहुत ही ज़्यादा फील होगा। ये क्या है, हमारे पास एक बकेट है, ठीक है। ये क्या है, बकेट है। आप क्या करो, बकेट में फुल वाटर भरो, ठीक है, पानी भरो उसके अंदर। उसके बाद क्या करो, बकेट के अंदर से एक आपके पास मग हो, ठीक है। फिर क्या करो, आपके पास जो मग है उसके अंदर से क्या लो, थोड़ा सा मतलब जितना मग में फुल पानी आ रहा है उसको फिर ले लो। Let's suppose ये आपका मग है, तो आपने यहाँ पे क्या ले लिया, अपना मग में जितना पानी आ रहा था वो यहाँ पे आपने ले लिया। मग मतलब जो बाथिंग के लिए मग होता है ना, that one, bathroom वाला, ओके। सो यहाँ पे आपने क्या लिया, उसके अंदर से जो आपका बकेट था उसके अंदर से एक मग पानी ले लो। उसके बाद क्या करो, अब उस मग के अंदर से 1 ग्लास ऑफ वाटर ले लो। अब उस 1 ग्लास ऑफ वाटर के अंदर से 1 स्पून ऑफ क्या ले लो, वाटर ले लो, 1 स्पून ऑफ वाटर। अब इस चीज़ को हम लोग देख के समझ सकते हैं कि जो हमारा जो बकेट था उसके अंदर क्या है, उसके अंदर सबसे ज़्यादा पानी है, और जो हमारा मग है उसके अंदर थोड़ा सा उससे थोड़ा सा क्या बहुत ही ज़्यादा कम पानी है। फिर जो हमारे पास ग्लास है उसमें भी और कम पानी है, और जो हमारे पास यहाँ पे हमारे पास जो स्पून है उसके अंदर तो सबसे कम पानी है, ठीक है। सो ये हमें ना हमारे जो मतलब जो हमारे पास सभी जितना पानी हमारे अर्थ में बचा हुआ है इसके बारे में हमें बताती है। कैसे बताती है, देखो जो हमारा अर्थ है उस पर क्या है, आपको पता है अर्थ पे पूरा पानी ही पानी है, लेकिन हम उस पानी को पी नहीं सकते। तो आप यहाँ पे आपका जो बकेट है उसको आप क्या बोल सकते हो, या हमारा अर्थ में जितना ओशंस एंड जितने बड़े बड़े हमारे पास सी हैं उन सब का पानी बोल सकते हो। इतना ज़्यादा पानी है लेकिन पी नहीं सकते हैं। फिर आप ये जो आपका मग है इसको आप क्या बोल सकते हो, आपका यहाँ पे जो मग है उसे क्या बोल सकते हो आप, 3% of total water present on earth is फ्रेश Water, ठीक है। इसको आप क्या बोल सकते हो, फ्रेश Water बोल सकते हो, ठीक है। 3% जो होता है, इसके बारे में जो परसेंटेज है इसके बारे में आपको नेक्स्ट बताऊंगी। ओके, सो 3% क्या है, फ्रेश Water. इसे भी आप पी नहीं सकते हो, मतलब इसे हम फ्रेश बोलते हैं लेकिन आप ये पी नहीं सकते हो। अभी जो 3% ऑफ फ्रेश Water होता है इसमें से तो जब प्यूरिफाई होता है तो बहुत सारा पानी चला जाता है, फिर क्या बचता है, आप ये जो ग्लास है ना उसको क्या मानो, जो मतलब प्यूरिफाई होने के बाद, ये फ्रेश Water प्यूरिफाई होने के बाद जितना Water चला जाता है उसको आप मग, मतलब आपको जो ग्लास है वो समझो। अब जितना पानी इस स्पून में आया है उसे आप अर्थ के मुकाबले समझ सकते हो। 0.006% क्या है हमारे पास, कंजम्पशन के लिए पानी है, ठीक है, पीने के लिए पानी बस इतना ही बचा है, एक स्पून जितना, मतलब अर्थ के रेशियो के हिसाब से आप इसको समझो, ठीक है, स्पून जितना मत समझो कि इतना पानी मेरे पास बचा है। जो बकेट था वो क्या था, पूरे अर्थ के अंदर जितना पानी है। तो इस रेशियो से आप समझ सकते हो कि कितना पानी अभी हमारे पास बचा है और हमें इसे कितना ज़्यादा बचाना पड़ेगा। इसीलिए Water क्या है, प्रेशियस है। इतना पानी तो है हमारे पास लेकिन हम उसे कंज्यूम नहीं कर सकते। तो अब जो Water होता है उसके ऊपर बहुत सारे डेज़ भी एंड बहुत सारे ईयर्स भी मतलब उसके लिए कंसनट्रेटेड, मतलब लाइक उसके लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। सो उसके बारे में देखेंगे। तो ये क्या है, हमारे पास एक स्लोगन यहाँ पे मिल रखा है, जल है तो कल है। ये हमने सबने पढ़ा है, किसी किसी में होता है जल है तो कल है, ठीक है, जल है तो जीवन है। ओके, सो ऐसे ही करके यहाँ पे एक स्लोगन है। और इसी के मतलब ऐसे ही हम लोग कह सकते हैं कि इसी के उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे दो टाइप ऑफ लाइक चीज़ें सेलिब्रेट की जाती है Water के ऊपर। तो 22 March every year, 22 March every year क्या सेलिब्रेट किया जाता है, हमारा वर्ल्ड वाटर डे सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। वर्ल्ड का मतलब वर्ल्ड वाटर डे सेलिब्रेट किया जाता है 22 मार्च एवरी ईयर। अब ईयर 2003, अब यहाँ पे क्या है, year 2003 was observed as the international year of fresh water. जो ईयर 2003 था, सिर्फ ईयर 2003, ईयर 2003 बार बार नहीं आता, ओके, सिर्फ वही साल ऑब्जर्व किया गया था international year of fresh water के लिए। तो ये जो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इसको आप अच्छे से लर्न कर लो, आपके एग्जाम में आ सकते हैं, 1.5 मार्क्स के आ सकते हैं, ओके। सो ये जो 2003 है ये एवरी ईयर नहीं आता है ना, एक बार आया अब उसके बाद चला गया, okay. And 22 March every year आता है, तो आप इसको एवरी ईयर करके लोकेट कर सकते हो। अब यहाँ पे हमने क्या देख लिया, थोड़ी सी चीज़ें देख ली Water के बारे में। तो हम इतना ज़्यादा सेलिब्रेट करते हैं, इतनी सारी चीज़ें होती हैं, आपके स्कूल में प्रोग्राम होते हैं, जब भी कुछ Water के ऊपर चीज़ें आती है तो प्रोग्राम होते हैं, ड्रामा होता है। तो उससे आप ये समझो कि इतना चीज़ होता है, लेकिन फिर भी हमारी जो अर्थ है, फिर जो हमारी इंडिया है, फिर कहीं भी कुछ भी कह सकते हो आप, अभी भी वर्ल्ड में बहुत सारे लोगों को पानी पीने के लिए नहीं मिलता है, ठीक है। हम लोग इतनी चीज़ सेलिब्रेट करते हैं लेकिन हम उसके थ्रू प्रिकॉशंस नहीं लेते हैं, बस सेलिब्रेट कर देते हैं, ओके। सो बहुत सारे लोग हैं जो लोग इतने मंथ हो जाते हैं वो नहा नहीं पाते, क्योंकि उनको कितना पानी मिलता है, मतलब बहुत बड़ी फैमिली उनको सिर्फ 1 बकेट ऑफ पानी मिलता है। एंड आपने स्लम्स एरिया तो देखे ही होंगे, तो स्लम्स एरिया में क्या होता है, बहुत ज़्यादा लड़ाई होती है पानी को लेने के, मतलब एक बार गवर्नमेंट पानी छोड़ती है जिसके वजह से सारे लोग लाइन में जाते हैं पानी लेने के लिए, तो वहाँ पे बहुत सारे फाइट्स भी होते हैं। ओके, लोगों को चोट भी लगती है कि पानी नहीं आ रहा है इसके ऐसे ऐसे करके। ओके, सो इसीलिए हमको ये सारी चीज़ सेलिब्रेट करके ध्यान में भी रखना चाहिए कि हमको सेलिब्रेट नहीं करना है, हमको प्रिकॉशन भी लेना है। अब इसके बाद हम लोग कौन सा कॉन्सेप्ट देखेंगे अबाउट परसेंटेज। यहाँ पे जो मैं कुछ कुछ परसेंटेज बना रही थी ना कि कितना परसेंट अभी फ्रेश Water है, कितना परसेंट वेस्ट में जा रहा है, कितना पीने लायक Water है, ठीक है, वो वाले अभी परसेंटेज हम लोग देखेंगे। So now let's move to our next subtopic. So our next topic is about percentage of water present on the earth. ठीक है, तो अब हम लोग क्या देखने वाले हैं कि अर्थ के अंदर जितना पानी मतलब लाइक प्रेजेंट है उसका रेशियो या we can say like percentage देखने वाले हैं। तो अब यहाँ पे क्या है, पहली चीज़ ही हमारी आ जाती है 97% is saline water. Saline water मतलब क्या होता है, सेलाइन Water को हम बोलते हैं नमक वाला पानी, मतलब लाइक सॉल्ट Water बोलते हैं। ठीक है, जो सॉल्ट Water होता है जिसे हम पी नहीं सकते हैं, सॉल्ट Water होता है हमारा 97%। ठीक है, पहले ही 97% चला गया है। मान लो ये हमारा अर्थ है एंड मैं आप एक पाई चार्ट बनाऊंगी जिससे आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा। अब मान लो ये क्या है हमारे पास, यहाँ पे हम लोग इसमें फिर से बना देते हैं इसको, this is a centre and then this. अब ये क्या है, इसके पीछे वाला जो हिस्सा है ये पूरा क्या है, सेलाइन Water है। ठीक है, 97% ऑफ सेलाइन Water है। ओके, इतना हिस्सा तो चला ही गया, अब इसमें से इतना जो बचा हुआ है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। Saline water means salt water, पूरा 97%, 100 में से 97 माइनस करेंगे तब 3% ही हमारे पास बचा है। ठीक है, तो 3% अब क्या है, नेक्स्ट हमारा क्या है, 3% total fresh water on earth is fresh water. Okay, हमारा जो अर्थ है total fresh water on earth 3% मतलब जो हमारा मान लो ये अर्थ है, अर्थ के अंदर यहाँ पे मान लो जो 3% है, 3% मतलब हम लोग यहाँ पे पूरा इसको कवर कर देते हैं, इतना ही जो और परसेंटेज बचा हुआ है वो क्या है हमारा पूरा सेलाइन Water, मतलब हमारा पूरा फ्रेश Water. ओके, जो रेड वाला है that is fresh water and ये जो ब्लैक वाला हिस्सा है that is saline water. अब फिर क्या बचा हमारे पास, मान लो 97 में से हमने 3 तो ले लिया तो पूरा 100% कंज्यूम हो गया हमारे पास। ठीक है, इतना ही इसी रेशियो में पानी हमारे पास है। लेकिन फिर जो हमारा फ्रेश Water होता है उसके अंदर से हम क्या निकालते हैं, 0.006%। ठीक है, मतलब पॉइंट मतलब हमारे यहाँ पे नहीं है, 0.6% भी नहीं है, ये कितना है 0.006%, इतना ज़्यादा कम है। ठीक है, तो ये जो फ्रेश Water इसके अंदर से ये आया है, ओके, 0.006%, उतना Water क्या है, बेटर फॉर कंजम्पशन। कंजम्पशन मतलब हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं, लाइक ड्रिंकिंग, बेसिकली हम इसे ड्रिंकिंग ही कहेंगे, ठीक है। एंड ये जो फ्रेश Water है, ये जो फ्रेश Water होता है वो किसके लिए होता है, हाउस होल्ड वर्क्स। एंड जो आपके टैप में आता है ना, टैप में रनिंग Water, वो हाउस होल्ड वर्क के लिए होगा। और जितने फार्मिंग के लिए लोग होते हैं, एग्रीकल्चर के लिए यूज़ करेंगे। ओके, अब आप यहाँ पे ये पूछ रहे हो कि भाई अगर सलाइन Water हम पी नहीं सकते तो एग्रीकल्चर, आपके कपड़े धोना, हाउस होल्ड वर्क, इन सब के लिए तो ये पानी यूज़ कर सकते हैं हम? नहीं, नहीं यूज़ कर सकते। क्योंकि अब आप ही सोचो, अगर आप अपने एक ग्लास ऑफ Water में क्या करो, Water लो, उसके अंदर क्या मिला दो, 2-3 मतलब 2-3 स्पून्स ऑफ सॉल्ट मिला दो, एकदम भर के मिला दो। ओके, उसके बाद आप इसी Water से क्या करो, अपना जो यूटेंसिल्स है, आपके जो कपड़े हैं, उन सबको धोना स्टार्ट कर दो, ठीक है। उससे क्या होगा, आपको खुद ब खुद फील होगा, उसमें अंदर से स्मेल आने लगेगी। कौन सॉल्ट Water से, जैसे हम इसे क्या बोल सकते हैं, लाइक जो आपको सॉल्ट Water होता है, अगर आप उससे अपने यूटेंसिल्स, कपड़े को साफ़ करोगे तो वो तो उसके अंदर सॉल्ट है ना, सॉल्ट से क्या होगा, आपके जो कपड़े होंगे ख़राब होंगे, ठीक है। एंड आप उसे पी तो सकते नहीं हो। और हाउस होल्ड वर्क में अपने अपने यूटेंसिल्स को साफ़ करोगे तो आपके यूटेंसिल्स मान लो गंदे हैं, उसके ऊपर और सॉल्ट लगा दोगे, सॉल्ट Water, तो क्या होगा, गंदे ही रहेंगे, साफ़ थोड़े ना होंगे। और पी तो नहीं सकते हैं क्योंकि सॉल्ट Water आप पी ही नहीं सकते हो, ठीक है। आप मान लो इतना ज़्यादा Water, उसके अंदर 2-5 स्पून्स ऑफ सॉल्ट डाल के पियो डेली, तो नहीं पी पाओगे। ओके, सो यही यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है। ये जो फ्रेश Water होता है वो house hold and agriculture and दूसरी सारी चीज़ों के लिए होता है। एंड जो 0.006% Water है जो हमारे फ्रेश Water में से आया है, वो बेटर फॉर कंजम्पशन है, ड्रिंकिंग के लिए। ओके, सो ये परसेंटेज है, आप लर्न कर लो, ठीक है। ये वाले परसेंटेज भी आपके 1 मार्क्स 2 मार्क्स के लिए आ सकते हैं। ओके, सो इसके बाद हम लोग कौन सा कॉन्सेप्ट देखने वाले हैं, इसके बाद हम लोग कॉन्सेप्ट देखने वाले हैं about water cycles. Okay, water cycle में मतलब जितने प्रोसेसेस होते हैं, पूरे प्रोसेसेस नहीं डिस्कस करेंगे because सारे प्रोसेस हम लोग 6th standard में पढ़ चुके हैं। तो मैं बस इसके मेन मेन वर्ड्स बता दूंगी एंड उसके बाद उसके थोड़े थोड़े मतलब जो भी वो काम करते हैं वो बता दूंगी। So now let's move to our next topic for this part is about water cycles. Okay, so यहाँ पे आप लोग को एक पिक्चर दिख रहा है। ओके, सो इस पिक्चर के मतलब आपके टेक्स्ट बुक में भी पिक्चर है, ठीक है। सो इस पिक्चर के हिसाब से हम लोग water cycle में जितने भी प्रोसेसेस होते हैं उन सबको समझेंगे। तो water cycle भी बहुत ही ज़्यादा क्या है, इम्पॉर्टेंट है आपके इस चैप्टर में। Okay, so now let's see. अब water cycle में बहुत सारे प्रोसेसेस आते हैं, तो यहाँ पे 1 2 3 4 5 7 तक हमने लिख दिया है। एंड आपके टेक्स्ट बुक में it is given like jumbled words. आपको क्या करना है, आपने 6th standard में पढ़ा है इसीलिए वहाँ पे आपको एक्सप्लेन नहीं किया है किसी कुछ भी, आपने 6th standard में पढ़ा है इसलिए वहाँ पे सब कुछ आपको जम्बल करके दे दिया, आपको उसको अरेंज करना है। ओके, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने सब कुछ अरेंज कर लिया, आपको नोट डाउन करना है तो आप नोट डाउन भी कर सकते हो। Okay, first second third fourth and तक। ओके, अब यहाँ पे इस पिक्चर के हिसाब से हम लोग water cycle के सारे प्रोसेसेस को समझेंगे। So let's start from the first one.
First one is ground water. आप पिक्चर में देखो, या आपके पास जो पिक्चर है यहाँ पे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा first one which is the ground water. Ground में जो वाटर होता है, ग्राउंड के अंदर जो वाटर होता है उसे हम क्या बोलते हैं, ग्राउंड वाटर। ठीक है, मान लो ये ग्राउंड, सबको पता है ग्राउंड वाटर क्या होता है। This is our ground and इसके अंदर जितना भी वाटर होता है उसे हम ग्राउंड वाटर बोलते हैं। ग्राउंड वाटर से क्या क्या चीज़ें होती हैं, ट्रीज़, ठीक है, ट्रीज़ एंड जितने भी प्लांट्स होते हैं वो सारे हमारे ग्राउंड वाटर से वाटर लेते हैं। एंड एक और चीज़ यहाँ पे हमारे पास होती है which is known as tube wells. ठीक है, जो ट्यूब वेल्स होते हैं हमारे पास, हैंड पंप्स होते हैं, ओके, एंड जितने भी वेल होते हैं वो सब कहाँ पे होते हैं, वो हमारे मतलब मान लो ये this is a well, इसको इतना अंदर तक डिप किया मतलब डिग किया जाता है जहाँ तक कि ग्राउंड वाटर उसके आसपास आ जाए। फिर हम लोग बकेट डाल के इसके अंदर से पानी को निकाल लेते हैं। ओके, सो ये हमने यहाँ पे देख लिया what is the ground water. Okay, तो मैं यहाँ पे सिर्फ थोड़ा थोड़ा आपको लाइक एक्सप्लेनेशन दे दे रही हूँ सारी चीज़ों का। ओके, आपको नोट डाउन करना है नोट्स के हिसाब से तो आप नोट डाउन कर सकते हैं, because ये सारी चीज़ें हमने क्लास 6 में पढ़ रखी हैं। ओके, अब यहाँ पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे हमारे पास क्या है, नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास यहाँ पे है evaporation, which is the second one. आप अपनी पिक्चर में देखो जो सेकेंड वन कहाँ पे लोकेटेड है, सेकेंड वन हमारे ये जो सी एरिया है ना, यहाँ पे जो हमारे पास सी एरिया है यहीं पे लोकेटेड है। ठीक है, यहाँ पे सेकंड वन लोकेटेड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इवेपोरेशन क्या होता है। इवेपोरेशन मतलब जितना भी हमारे पास वाटर के सोर्सेज होते हैं, मान लो हमारे पास क्या है, सी है, ठीक है, हमारे पास क्या हो गए, पॉन्ड्स होते हैं छोटे छोटे, लेक होते हैं, ठीक है, बड़े बड़े। तो इन सारे एरियाज़ में से जब वाटर क्या होता है, वाटर लिक्विड फॉर्म में होता है, तो जब वो लिक्विड से एक वेपर फॉर्म में जब वो आसमान में जाता है, ठीक है, एयर में जाता है, तो उस सारे स्टेप को हम क्या बोलते हैं, इवेपोरेशन बोलते हैं। Okay, when water turns into an gaseous form, vaporous form, it travels high. क्यों हाई करता है ट्रैवल? क्योंकि वो लाइट हो जाता है। वाटर और हवा में मतलब कौन सा लाइट होगा, एयर ही लाइट होगा ना, तो वो ऊपर की तरफ जाते हैं। ओके, अब थर्ड प्रोसेस हमारे पास आता है। Where is the third process located? जो हमारे पास यहाँ पे क्लाउड्स दिख रहे हैं ना आपको, वो क्या है हमारे पास, थर्ड प्रोसेस है। What is the third process? Third process में क्या होता है इसको देख लेते हैं अब हम। थर्ड प्रोसेस का नाम है कंडेंसेशन। तो कंडेंसेशन में क्या होता है, ये हमारे पास क्लाउड्स हैं। ओके, तो क्लाउड्स में आपको दिख रहा है थर्ड, यहाँ पे कंडेंसेशन लिखा हुआ है। Okay, third point. अब कंडेंसेशन में क्या होता है, कंडेंसेशन में जितना भी यहाँ से वेपर ऊपर जाता है नीचे के तरफ से, वो जब ऊपर जाता है तो क्या होता है, वो एक वेपर फॉर्म में रहता है। तो जैसे ही वो हाई अप हाई जाते रहता है, ऊपर ऊपर जाते रहता है, तो क्या होता है, वो कंडेंस हो जाता है। कंडेंस मतलब वो फिर से वेपर से लिक्विड बन जाता है, ठीक है। क्या बन जाता है, वेपर से लिक्विड बन जाता है एंड अपने आस पास क्या कर देता है, एक फॉगी इन्वायरमेंट क्रिएट कर देता है। एंड वो जो फॉग रहता है उसी के अंदर क्या रहते हैं, वाटर रहता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, फोर्थ स्टेप, उसको हम बोलते हैं क्लाउड्स। ओके, सो कंडेंसेशन का प्रोसेस भी यहाँ पे मैंने बस हल्का सा बताया कि क्या होता है, जब वाटर लाइट होता है तो ऊपर जाता है। एंड आपको पता है कि अर्थ के जितने भी जोन होते हैं, अगर हम और ज़्यादा ऊपर जाएंगे तो क्या होगा, और ज़्यादा टेम्परेचर क्या होगा हमारे पास, नीचे गिरेगा, ठीक है। क्या होगा, नीचे गिरेगा। ओके, मतलब माइनस में जाते रहेगा। तो इसीलिए वो ऊपर जाते जाते क्या बन जाते हैं, कुछ कुछ एरिया में जहाँ पे मान लो हिली एरियाज़ है, तो वहाँ पे जब वो ऊपर जाते हैं तो वो इतना ज़्यादा ठंडी हो जाता है, माइनस में टेम्परेचर, जिसकी वजह से वो सॉलिड बन जाते हैं। सॉलिड मतलब स्नो बॉल्स बन जाते हैं और वो क्लाउड के अंदर रहते हैं। और नॉर्मल एरियाज़ में वो किस में कन्वर्ट होते हैं, वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, इतना ही ठंडा रहता है। अब आगे हम बढ़ते हैं आगे वाले प्रोसेस पे। तो क्लाउड्स भी हमने देख लिया, फिर फोर्थ प्रोसेस तक हमने क्लियर कैंसिल मतलब अपना जितना काम था कर दिया। Next is our transpiration. तो what is transpiration? Transpiration तो हम सबको पता है। ट्रांसपिरेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें क्या होता है, हमारे जितने भी प्लांट्स होते हैं उसके अंदर से क्या होता है, उसके अंदर का जितना वाटर होता है प्लांट वाटर लूज़ करता है, ठीक है। मतलब वो भी एक इवेपोरेशन का ही प्रोसेस है, लेकिन बस ये प्लांट में होता है। ये दोनों प्रोसेस ना सेम टू सेम ही है, इवेपोरेशन एंड ट्रांसपिरेशन। लेकिन जो इवेपोरेशन होता है वो हमारे क्लोथ्स में, हमारे मतलब जो हम लोग कपड़े सुखाने के लिए रखते हैं, या फिर हमारे लेक्स, पॉन्ड, सीज, ओशंस में होता है। लेकिन जो हमारे पास यहाँ पे हमारे पास जो लीव्स और ट्रीज़ वीज़ में होता है उन सबको हम ट्रांसपिरेशन बोलते हैं। तो ट्रीज़ के अंदर जितना एक्सेसिव वाटर होता है, प्लांट्स के अंदर जितना एक्सेसिव वाटर होता है, वो वेपर फॉर्म में हवा में चला जाता है, ठीक है। तो उसको हम ट्रांसपिरेशन बोलते हैं। Next is our infiltration. तो what is infiltration? अब मान लो हमारे पास ग्राउंड वाटर है। अब यहाँ पे क्या हुआ, देखो ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस हुआ। अब ट्रांसपिरेशन से पहले हमने ये क्लाउड्स वाला प्रोसेस देखा था। अब जब क्लाउड्स के अंदर स्नो, जहाँ पे स्नो क्लाउड्स के अंदर आ जाता है, जहाँ पे लिक्विड आ जाता है, तो वो क्या होता है, इधर उधर घूमते रहते हैं। और जब उनका सीज़न आता है, मानसून सीज़न, तो वो इधर उधर जाके मतलब गिर जाते हैं, ठीक है। मतलब रेनी सीज़न होता है तो वो रेन करते हैं जहाँ पे रेनी सीज़न आता है। फिर जो जिनके पास स्नो होता है वो विंटर सीज़न में जाके जहाँ पे स्नो गिरता है वहाँ पे जाके वो गिर जाते हैं। ओके, यहाँ तक प्रोसेस क्लियर हो गया। उसके बाद क्या होता है, जब वाटर के मतलब जो हमारा ग्राउंड होता है उसके अंदर जब वाटर इकट्ठा हो जाता है तो ऐसा प्रोसेस जिसमें क्या होता है, जो हमारा वाटर ऊपर रहता है हमारे ग्राउंड में, जब वो अंदर सीप करना स्टार्ट कर देता है, सीप मतलब अंदर जाना स्टार्ट कर देता है, तो ग्राउंड के अंदर और जाना स्टार्ट कर देता है, तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इनफिल्ट्रेशन, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, seventh, which is precipitation. What is precipitation? Precipitation मतलब ये हमारे किससे रिलेटेड है, this is also related to our cloud section. Okay, so cloud section से ये प्रेसिपिटेशन किससे रिलेटेड है। अब हमने बोला कि कहीं पे क्लाउड से स्नो गिरता है, कहीं पे क्लाउड से लाइक लिक्विड गिरता है, कहीं पे क्या होता है, हेल होता है। हेल मतलब फॉगी फॉगी रीजन हो जाता है, मतलब वहाँ पे क्या होता है, वेपर जैसे ही उसके अंदर का मतलब वाटर जो होता है क्लाउड्स के अंदर वो फिर से वेपर फॉर्म में हो जाता है, वो हेल जिसको हम बोलते हैं ना, मतलब लाइक फॉगी एरिया हो गया। तो जो क्लाउड्स मतलब प्रोडक्ट देता है अपने, जैसे लिक्विड, हेल, फिर स्नो, ये जो तीनों प्रोडक्ट्स होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे क्लाउड के प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, इसे हम प्रेसिपिटेशन भी बोलते हैं, ठीक है। जो क्लाउड्स के प्रोडक्ट होते हैं उन्हें हम प्रेसिपिटेशन भी बोलते हैं। ये हमने क्या डिस्कस कर लिया, all about water cycle. And यहाँ पे हमारा आधा चैप्टर कंप्लीट हो गया है एंड आगे के भी हमने यहीं पे कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिए हैं। तो आगे के जितने छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स बचे हैं उन सबको हम लोग अपने पार्ट 2 में क्लियर करेंगे। तो यहीं पे हमारा पार्ट 1 ख़त्म होता है। एंड प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपनी फैमिलीज़ और फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए। Thank you.